खूबसूरत और ग्लास स्किन की चाहत हम सभी की होती है, लेकिन फेस पे कुछ ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है जो कि हम महिलाओं को काफ़ी ज़्यादा परेशान करता है। unwanted hair, facial hair और इसको हटाने के चक्कर में न जाने हम क्या क्या अपने फेस पे लगाते हैं। बहुत सारा ट्रीटमेंट कराते हैं, लेकिन कहीं भी हमें मनचाहा रिजल्ट नहीं मिलता है। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आज के इस वीडियो में आप लोग के साथ एक न्यू होम रेमेडी शेयर कर रही हूँ। अब न्यू मैं क्यों बोल रही हूँ फ्रेंड, आज का जो ये घरेलू नुस्खा है फ्रेंड पूरी तरह से अलग है और इसे आप अपने फेस पे जब लगाएंगे तो पहली बार में ही आपको फ़र्क देगा। इतना कमाल का ये रिजल्ट देता है कि जितना भी मैं इसका तारीफ़ करूं उतना कम है। पर्सनली ये मेरा फेवरेट है और जब भी अनचाहे बालों को हटाना होता है तो इस मास्क को मैं अपने फेस पे ज़रूर अप्लाई करती हूँ और एक बार में काफ़ी हद तक के बाल साफ भी कर देता है और बाल जड़ से निकलता है, दोबारा से उसकी ग्रोथ बहुत कम मात्रा में होती है। तो आज का जो ये घरेलू नुस्खा है पूरी तरह से अलग है, यूनिक है। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए फ्रेंड चलिए देख लेते हैं कि इसे किस तरीके से बनाना है। उससे पहले बस आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप अनचाहे बालों को जड़ से हटाना चाहते हैं नेचुरल तरीके से, बिना वैक्सिंग के, बिना कोई केमिकल ट्रीटमेंट के, तो इस वीडियो को देख लीजिए, आपके बड़े काम आएगा। चाहे आप एक टीनेज में हैं, चाहे आप महिला हैं, हर किसी के फेस पे काम करने वाला है। तो इसे किस तरीके से हमें तैयार करना है ध्यान से वीडियो को देखिएगा, स्किप बिल्कुल भी मत करिएगा। बस इतना ही रिक्वेस्ट आप लोग से कर रही हूँ। इसे बनाने के लिए आप एक कटोरी ले लीजिएगा, इसमें आपको एक चम्मच डाल देना है फ्रेंड, वो है शहद, ठीक है। शहद के बहुत सारे फायदे हैं, अनचाहे बालों को भी हटाता है, स्किन को टाइट भी करता है। दूसरी चीज़ आपको इसमें क्या लेना है वो है हल्दी। हल्दी में एंटीबैक्टीरियल्स गुण पाया जाता है जो कि अनचाहे बालों पे काम करता है। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है, मतलब कि इसमें शहद है और थोड़ा सा हल्दी। मैं यहाँ पे वाइट टर्मरिक ले रही हूँ फ्रेंड, अगर आपके पास ये नहीं है तो किचन का ले रहे हैं तो बहुत कम लीजिएगा। किचन का जो हल्दी होता है उसमें हल्का फुल्का कलर होता है, आप सभी को पता है। तो मार्केट में जो वाइट टर्मरिक आता है उसे लेकर के रख लीजिए। जंगली हल्दी स्पेशली स्किन के लिए होता है, उसमें कोई भी कलर नहीं होता है। अब तीसरी चीज़ आपको इसमें क्या लेना है वो है गेहूं का आटा, ठीक है। हम सभी के घर में रोटियां बनता है और सभी के घर में इजीली मिल भी जाएगा। आप इसके जगह पे बेसन भी ले सकते हैं या तो चावल का आटा, लेकिन गेहूं का आटा आपको बहुत फास्ट रिजल्ट देगा, तो इसलिए मैं यहाँ पे गेहूं का आटा ले रही हूँ। अगर आप एक बार में बाल को हटाना चाहते हैं तो गेहूं का आटा ही लीजिएगा। इसका घोल बनाने के लिए इसमें आपको डाल देना है फ्रेंड दो से तीन चम्मच गुलाब जल। आप इसके जगह पे रॉ मिल्क भी ले सकते हैं। बहुत सारे लोगों के स्किन पे गुलाब जल नहीं सूट करता है तो इस केस में आप रॉ मिल्क भी ले सकते हैं, यानी कि कच्चा दूध। उतना ही डालिएगा जितना में कि ये गाढ़ा सा अच्छा सा पेस्ट बने। इसमें हम लास्ट में एक मैजिक चीज़ डालेंगे जो कि अनचाहे बालों को जड़ से ही निकाल देगा।
इतना वो कमाल का रिजल्ट देता है। उसे मिक्स करने से पहले आप लोग से छोटा सा रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, क्योंकि मेरे चैनल पर आपको इसी तरह का वीडियो देखने को मिलेगा फ्रेंड। तो प्लीज़ न्यू है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। अब इसमें लास्ट में हम क्या मिक्स कर रहे हैं, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इसमें आपको थोड़ा सा डाल देना है फिटकरी का पाउडर। अब एक क्या काम करेगा, बहुत सारे लोगों के मन में सवाल चल रहा होगा कि फिटकरी क्या काम करेगा। तो देखिए फ्रेंड, अगर आप रेगुलर बेस पे फिटकरी अपने स्किन पे लेकर रगड़ती हैं, जैसे कि जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल है वहाँ पे आप हल्के हाथ से मसाज करती हैं तो उसकी ग्रोथ बहुत कम हो जाएगी और कुछ टाइम के बाद आपका स्किन क्लीन भी हो जाएगा। तो फिटकरी का यही रोल है कि अनचाहे बालों के जड़ को कमज़ोर करता है, दोबारा से उसकी ग्रोथ नहीं होता है। थोड़ा सा फिटकरी का पाउडर डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करके इसे तुरंत आपको फेस पे अप्लाई नहीं करना है, दो से तीन मिनट के लिए रख दीजिएगा ताकि ये सारा सामग्री अच्छे से फूल जाए। फूलने के बाद जब आप इसे अपने फेस पे अप्लाई करेंगे, पहली बार में ही आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो बड़े ही अच्छा होम रेमेडी है, ट्राई ज़रूर करिएगा और आप लोग अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में दीजिएगा कि आपके फेस पे काम किया है कि नहीं। तो नेक्स्ट टाइम न्यू वीडियो आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। इसे मिक्स करके मैं 10 मिनट के लिए रख दी थी और पूरी तरह से जम गया है, मतलब कि जो पेस्ट था पूरी तरह से टाइट हो गया है। इस पेस्ट को क्लीन फेस पे अप्लाई करना है अच्छे से, पूरे फेस पे भी आप लगा सकते हैं या तो जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल है उस एरिया पे भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। पूरे फेस पे लगाएंगे। हम महिलाओं के पूरे फेस पे भी रोआ होता है, पता नहीं चलता है, लेकिन जब हम ब्लीच करते हैं या तो मेकअप करते हैं तो ज़्यादा नज़र आता है। तो पूरे फेस पे लगाएंगे तो रोआ भी साफ कर देगा। अगर आपके फेस पे बहुत सारा बाल है दाढ़ी मूछ की तरह, तो आप इसमें एक चीज़ और मिक्स कर सकते हैं, वो है कोकोनट ऑयल। पाँच से छः बूंद कोकोनट ऑयल डाल दीजिएगा। उससे क्या होगा कि फेस पे ज़्यादा बाल रहता है तो कुछ भी हम अपने फेस पे लगाते हैं तो पूरी तरह से उसी में वो चिपक जाता है और निकालने पे बहुत ज़्यादा पेन होता है। फिलहाल मेरे फेस पे बाल बहुत कम है तो इसलिए मैं कोकोनट ऑयल का यूज़ नहीं की हूँ, आराम से पैक निकल जाएगा। अगर आपके फेस पे बहुत सारे बाल है तो इसमें कोकोनट ऑयल का यूज आप ज़रूर करिएगा, ठीक है फ्रेंड। इसे अच्छे से मोटा लेयर में लगा लेना है, आप लोग देख सकते हैं। इसे लगाकर आपको जब तक छोड़ना है तब तक ये पूरी तरह से ड्राई ना हो जाए, मतलब कि 80 से 90 परसेंटेज सूख ना जाए तब तक आपको छोड़ना है। अब आपके तरफ मौसम कैसा है, पाँच मिनट में भी सूख सकता है, पंद्रह मिनट भी लग सकता है। तो इसे लगा करके थोड़ा सा आपको टाइम देना है। अभी मैं आप लोग से मिलती हूँ पंद्रह से बीस मिनट के बाद, तब तक ये पूरी तरह से सूख जाएगा। तो चलिए जी, अब इसे देख लेते हैं कि किस तरीके से रिमूव करना है। आप लोग देख सकते हैं कि पूरी तरह से स्किन पे चिपक गया है और 80 से 90 परसेंटेज सूख गया है। आप लोग देख सकते हैं कि उंगली में बिल्कुल भी लग नहीं रहा है। अब इसे किस तरीके से हमें रिमूव करना है, ध्यान से वीडियो को देखिएगा।
उंगली की सहायता से हल्के हल्के हाथ से अपोजिट डायरेक्शन में आपको मसाज करना है। आप लोग वीडियो में देख सकते हैं। तो मसाज करना बहुत ज़रूरी है, लेकिन वहीं पे आपके फेस पे बहुत सारे पिंपल्स है, एक्ने है, तो इस पैक को बिल्कुल भी ट्राई मत करिएगा, क्योंकि इस केस में आपका स्किन बहुत ज़्यादा रेड हो सकता है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा बाल है तो पूरी तरह से उसमें फंस जाएगा, लेकिन थोड़ा सा पेन हो सकता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको पता नहीं चलेगा, हल्का फुल्का पेन होगा, पर उतना आप बर्दाश्त कर सकते हैं अपने स्किन के लिए। पार्लर में जाकर आप थ्रेडिंग कराते हैं तो उसमें तो काफ़ी ज़्यादा पेन होता है, लेकिन उसके आगे ये कम है, आपको पता नहीं चलेगा। मेरे तरफ काफ़ी ज़्यादा गर्मी है फ्रेंड, तो इसलिए इस पैक को लगाकर जब मैं निकाल रही हूँ तो मेरे फेस पे बहुत पसीना होता है, क्योंकि मेरा स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है। तो इसलिए आप लोग देख सकते हैं कि ये पैक गीला हो रहा है। फिलहाल इसे लगा करके मैं फ़ैन के नीचे बैठ गई थी तो पूरी तरह से ड्राई हो गया था, लेकिन निकालते समय मेरे फेस पे पसीना आप लोग देख सकते हैं। ऑयली स्किन वालों के साथ यही प्रॉब्लम होता है। अगर आपका स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं होगा। इस पैक को इस तरीके से मसाज करके निकाल लीजिएगा। फेस को ठंडे पानी से धुल करके आप या तो बर्फ़ भी लगा सकते हैं या तो गुलाब जल भी लगा सकते हैं। थोड़ा सा गुलाब जल लेके कॉटन की सहायता से लगा लीजिएगा। तो अभी मैं क्लीन करके आप लोग को दिखा रही हूँ फ्रेंड, आप लोग देख सकते हैं कितना प्यारा रिजल्ट आया है। हम सभी महिलाओं के फेस पे दाढ़ी मूछ होता है, किसी के फेस पे कम होता है, फिलहाल मेरे फेस पे बहुत कम है। आप लोग के लिए जो भी रेमेडी मैं शेयर करती हूँ अपने फेस पे लगाती हूँ, जिसके वजह से इसकी तो छुट्टी हो गई है। आप लोग के फेस से बाल हट सकता है, लेकिन रेगुलर बेस पे आपको थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा अपने स्किन के लिए। इस तरीके से आपका भी स्किन क्लीन हो सकता है। आप लोग देख सकते हैं जैसे लग रहा है कि मैं वैक्स कराई हूँ, पूरी तरह से बाल हट गया है एक बार में। हाईली रिक्वेस्ट आप लोग से कर रही हूँ, ट्राई इसे आप ज़रूर करिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए और आपको इस टाइप का वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो मैं आप लोग से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।